एक तरफ जहां यमन के हूती ने इसराइल के तेल अविव में ट्रोन अटेक करके नितनियाहू को बड़ा दर्द देने का काम किया है वहीं दूसरी तरफ लेबनान का हिजगुला इसराइल के लिए एक ऐसा नासूर बन गया है जिसका घाव दिन बादिन बढ़ता ही जा रहा है और वो समूचे उत्री इसराइल को अपनी चपेट में ले रहा है हिजगुला के हमलों ने उत्री इसराइल को एक वीरान खंडर में तबदील कर दिया है और पूरे 24 घंटे हिजगुला के ड्रोन इस इलाके में मनरा रहे हैं और जैसे ही इसराइली सेना इस इलाके में कोई हलचल करती हुई दिखाई देती है वैसे ही हिजगुला के ये ड् और इन हमलों के बीच एक बार फिर से हिजबुला ने उत्री इसराइल को देहला कर रख दिया है हिजबुला ने सिलसलेवार तरीके से इसराइल की कई सैन्ने चौकियों पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसने 18 जुलाई को 2 बच कर 44 मिनट पर खादाब यरीन साइट पर IDF द्वारा हाल ही में लगाए गए जासू सी उपकरणों को निशाना बनाया गया और इसके ठीक बाद मेतूला सेटलमेंट पर भी IDF के कई जासू सी उपकरणों को उड़ा दिया गया यहाँ पर हिजगुला ने गाइडेड मिसाइल से एक बड़ा हमला किया है जो सीधे IDF के बेस पर जाकर लगी और इस हमले के बाद चार बच कर दो मिनट के आसपास हिजगुला ने बिरकत रिशा और अल राहेब सेन्य चोकियों पर गुरकान रोकेट की जड़ी लगा दी जिसकी वजा से इन दोनों ही चोकियों पर आग लग गई इन हमलों के बीच हिजगुला का ये भी दावा है कि उसने कफार चौबा हिल्स और रोईसत अल आलाम साइट पर रोकेटों से हमला किया है साथ ही हदा ब्यारीन साइट पर एक एंटी टैंक मिसाइल से मेरकावा टैंक को भी उड़ा दिया लेकिन इन हमलों के बीच इसराइल को सबसे बड़ा जटका फाइलान बेस पर लगा जहांपर अभी तक हिजबुला ने हमला नहीं किया था लेकिन इस बार हिजबुला ने ड्रोन का एक पूरा जट था इस बेस पर दाग दिया जिसकी वजह से फाइलान बेस पर आईडियफ को भारी नुखसान हुआ है आपको बता दे कि File on Base पर IDF की 210 वी ब्रिगेड का हेड़क्वाटर और वेरहाउस है हिजबुला का कहना है कि File on Base पर IDF ने पोजिशन ले रखी थी और यहाँ पर कई अधिकारी और सैनिक भी तैनात थे हाला कि इस हमले में IDF को कितना नुकसान हुआ है इस बात का कोई खुलासा नहीं हुआ है लेकिन हिजबुला ने ये जरूर कहा है कि उसके इस हमले ने अपने टार्गेट को हासल किया है और इस हमले के बाद हिजबुला ने अलमजर साइट पर भी गुरकन रॉकेट से सीधा हमला किया और जैसे ही ये हमला हुआ इसके ठीक बात यारा सेटल्मेंट में IDF द्वारा बनाए गए वेस्टन ब्रिगेट के नए हैड़कोर्टर पर भी हिजबुला ने काई ड्रोन अटेक किये हिजबुला का दावा है कि उसने इस हमले में इसराइली पोजीशन और अधिकारियों को निशाना बनाया वहीं इन हमलों को लेकर इसराइली मीडिया का कहना है कि रोश पीना और हाजोर हगलीलित सेटल्मेंट पर दो हवाई टार्गेट्स को एर डिफेंस सिस्टम इंटरसेप्ट नहीं कर पाया जिसकी वज़ा से मेतुला समेथ इन इलाकों में आग लग गई जय है कि अज़िशेग्स आगे तो हुआ झांवाई धर टार्गेट्स को पाया जब हुआ है